Hello everyone, welcome to online classes. आज की जो हम लोग की टॉपिक है वो है कंजर्वेशन ऑफ वाटर, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही स्पेसिफिक टॉपिक है जो आज हम इसे डिस्कस करेंगे। इसे स्टार्ट करने से पहले हम लोग ज़रा पढ़ लेते हैं कि प्रीवियस क्लासेज में डिस्कस कर लेते हैं कि हम लोगों ने प्रीवियस क्लासेज में क्या पढ़ा था। हम लोगों ने प्रीवियस क्लासेज में Water Resources को शुरू किया था और Water Resources में हमने पढ़ा था कि हमारे अर्थ पे इसकी डिस्ट्रीब्यूशन कैसी है, 71% वाटर है, लेकिन इसीलिए हमें ब्लू प्लेनेट अर्थ को कहा जाता है। इसके अलावा रिन्यूएबल रिसोर्सेज है। इसके अलावा हमने पढ़ा था कि स्कारसिटी ऑफ वाटर क्यों हो रही है, क्योंकि पॉपुलेशन इंक्रीज़ कर रही है, इससे हमें क्या हो रही है, स्कारसिटी ऑफ वाटर हो रही है। इसके अलावा और ये पढ़ा था कि कंटेमिनेशन ऑफ वाटर कैसे हो रहा है, कैसे हमारा वाटर पॉल्यूट हो रहा है। तो इन सारी बातों को हमने प्रीवियस क्लासेस में डिस्कस किया था। तो इतनी जब सारी परेशानियाँ हमारे वाटर के साथ हैं तो हमें उसे क्या होना चाहिए कि उनका समाधान भी खोजना होगा। तो हम कह सकते हैं कि how to be conserve water, हमें वाटर का कंजर्वेशन भी करना होगा। तो कैसे हम करेंगे, वही सारी बातों को हम इस वीडियो में, इस क्लासेज में हम समझेंगे। तो जो आज की टॉपिक है कंजर्वेशन ऑफ वाटर, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाती है, और ये स्पेसिफिक इसलिए टॉपिक हो जाती है क्योंकि ये बुक तक ही सीमित नहीं है, आपकी एवरीडे लाइफ, प्रैक्टिकल लाइफ में भी इसकी बहुत यूज़ है। क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि हाँ, मैं वाटर को कैसे कंजर्व करना, क-, करनी है हमें, क्योंकि ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है, क्योंकि हमारे लिए वाटर हमारी नीड है और इसकी डिप्लीशन के कारण, मतलब कि इसकी ओवर यूज़ होने के कारण, और धीरे-धीरे क्या हो रही है, अ, इसकी डिमांड इतनी ज़्यादा हो रही है बट ये फुलफिल नहीं हो पा रही, पॉल्यूशन हो रही है इनके, अ, मतलब वाटर बॉडीज़ में पॉल्यूट हो रही है, वाटर बॉडीज़ मेरी क्या हो रही है, पॉल्यूट हो रही है। तो इसकी जो एक तरह से बोल सकते हैं कि जो नीड है तो उसको हम, हमें फुलफिल करना है, तो हम उसे कंजर्वेशन कैसे करेंगे। तो इसीलिए हम इस टॉपिक का हमारे लिए क्या होता है, हमारे डेली लाइफ में भी इसका बहुत ही इम्पोर्टेंट और बहुत ही, अ, एक बोल सकते हैं कि बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाता है हमारे डेली लाइफ में भी और एवरीडे लाइफ में भी इसका बहुत इंपॉर्टेंस हो जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कंजर्वेशन ऑफ वाटर। तो देखिए, कंजर्वेशन ऑफ वाटर में सबसे पहला पॉइंट ही दिया हुआ है कि हमने पहले भी बताया था कि ये क्या है, रिन्यूएबल रिसोर्सेज है। कंजर्व, अ, वाटर क्या है, एक रिन्यूएबल रिसोर्सेज, अपने आप को रिन्यू करता है। वेपर, वेपर से कन्वर्ट होके क्या होता है, प्रिसिपिटेशन वगैरह वो सारा बताया था, कंडेंसेशन, प्रिसिपिटेशन, बारिश होती है फिर से वो इस तरह से प-, क्या पूरा चलता रहता है प्रक्रिया अपने आप में, मतलब कि ये अपने आप को रिन्यू करता रहता है। लेकिन क्या है कि over use and pollution are great threat, मतलब लेकिन इसका क्या होता है कि ओवर यूज़ होने से, अभी किसी भी चीज़, किसी भी चीज़ को देखिएगा कि जब उसका ओवर यूज़ कर लेते हैं, इसलिए कहा जाता है कि किसी भी चीज़ों का ओवर यूज़ ना कीजिए, मतलब आवश्यकता से अधिक नहीं कीजिए। तो आवश्यकता से अधिक क्या होती है, वो आपके लिए हानिकारक हो जाती है। तो इसलिए इस तरह पानी का भी है कि हमें क्या है, वाटर का भी है कि जब हम इसे ओवर यूज़ करते हैं, पॉल्यूट करते हैं, तो ये हमारे लिए क्या है, एक बहुत बड़ी परेशानी का कारण बन गया है। जैसे क्या होता है कि जैसे केमिकल होती है जो, अ, एग्रीकल्चर होती, खेती वगैरह होती तो उसमें जो केमिकल निकलता है और इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स, इंडस्ट्री का जो कचरा वेस्ट मटेरियल निकलता है, उसके अलावा नाली का ज़्यादा जो पानी होता है, ये सारा का सारा हम क्या करते हैं, अनट्रीटेड सीवेज वगैरह हम डंप कर देते हैं। कहाँ पे हम डंप कर देते हैं? वाटर बॉडीज़ में। और इससे क्या होती है, ये सब नॉन बायोडिग्रेडेबल है, मतलब ये कभी क्या होती है, ख़त्म नहीं होती है, ये पॉल्यूशन हमेशा क्या रहती है, वाटर में रहेगी। और ये ये केमिकल जब हमारे ह्यूमन बॉडी में जाती है, हमारे बॉडी के अंदर जाती है, हम जब पानी ये बॉडी वाटर बॉडीज में चली जाएगी, अंडरग्राउंड वाटर में चली जाएगी, तो जब हम पानी पियेंगे तो ये हमारे बॉडी पर भी क्या करती है, एक हार्मफुल इफेक्ट डालती है, हमारे बॉडी पे भी अलग अलग बोल सकते हैं डिजीज़ को जन्म देती है, हमारी बोल सकते हैं कि अलग अलग हमारे बॉडी में क्या होती है, परेशानी क्रिएट करती है, क्योंकि पानी तो सभी को पीना है, तो इसलिए हम बोल सकते हैं non biodegradable chemical reach human body. और ये जितने भी हम बोल सकते हैं केमिकल एफ्लुएंट्स है, जितने भी ये केमिकल्स है, ये सारा हम वाटर में डाल रहे हैं, लेकिन इनडायरेक्टली ये क्या हो रही है, हमारे बॉडी में ही जा रही है, क्योंकि हम पानी में, ये पानी में जाएगी और पानी हम पियेंगे तो हमारे बॉडी में ये केमिकल्स जाएगी और केमिकल जाने से क्या होगी, हमें अलग अलग बोल सकते हैं डिजीज़ हो सकती है, हमारे लिए ये बॉडीज़ में हार्मफुल एक बोल सकते हैं केमिकल क्रिएट कर सकती है। इस, इसलिए हमें क्या हो सकती है, इससे हमें बहुत सारी परेशानियाँ हो सकती हैं। तो इसीलिए कंजर्वेशन इसकी बहुत ज़रूरी है, हमें वाटर को कंजर्व करना होगा, बचाना होगा। तो कैसे? तो कंजर्वेशन मेथड्स में सबसे पहला है कि ट्रीटिंग एफ्लुएंट्स। ट्रीटिंग एफ्लुएंट्स में क्या है कि जैसे कि मान लीजिए कि जितने भी सीवेज वगैरह है, नालियों में से पानी निकलती है या जितने भी इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स निकलते हैं, कचरा निकलता है, तो उसे वाटर में डंप करने से पहले हम उसे अच्छे से प्यूरिफाई करेंगे, उसे उसे हम क्या करेंगे, अच्छे से ट्रीट करेंगे। तो ट्रीट कैसे करेंगे, तो जैसे मान लीजिए कि इंडस्ट्री से जो कचरा निकलता है तो उसमें क्या करेंगे, उसको हम पहले ट्रीट कर करेंगे कैसे, तो उसमें का जो बड़ा बड़ा कचरा है उसको निकाल लिया जाएगा, उसकी उसमें जो हार्मफुल केमिकल्स है उसे भी हम क्या करेंगे, उससे अलग कर देंगे। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, जो वेस्टेज है उस उसमें हम क्या करते हैं, कुछ ट्रीट करके और उसको अच्छे से हम क्या करते हैं, ट्रीट करके फिर उसको हम डंप करेंगे वाटर बॉडीज़ में। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, ट्रीटिंग एफ्लुएंट्स कर सकते हैं। सेकेंड है forest and vegetation slow the surface run off and replenish underground water. तो ये क्या कहना चाह रहा है कि जैसे कि मान लीजिए कि ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने से भी हम क्या कर रहे हैं, वाटर को डिग्रेड होने से, मतलब वाटर को ख़त्म होने से हम बचा सकते हैं। कैसे? तो जैसे मान लीजिए कि ज़्यादा से ज़्यादा जब आप पेड़ लगाइएगा तो जैसे बारिश होती है, बारिश होती है तो सारा पानी क्या होता है, सारा पानी चला जाता है नदी में, ठीक है। लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा जब पेड़ होगा तो वाटर वाटर को क्या करेगा, रूट्स, जितने भी पेड़ होते हैं तो पेड़ की रूट्स क्या करेगा, उसे ऑब्जॉर्व करेगा और ऑब्जॉर्व करके अंडरग्राउंड वाटर में उसे, मतलब अंडरग्राउंड करेगा वाटर को, और वाटर हमारा नदी में जाने से पहले क्या हो जाएगी, वो बच जाएगी और वो क्या होगी, वो अंडरग्राउंड वाटर बन जाएगी। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि पेड़ लगाने से भी हम क्या कर सकते हैं, वाटर को रिप्लेनिश कर सकते हैं, अंडरग्राउंड वाटर के रूप में कन्वर्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा है थर्ड पॉइंट जो है रेन वाटर हार्वेस्टिंग। तो रेन वाटर हार्वेस्टिंग क्या होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये समझिएगा कि जैसे देखिएगा कि गाँव में या शहर में भी बारिश होती है आपके छत पे, और छत पे बारिश होती है और बारिश होकर वो फिर नीचे आती है और नीचे आते ही नाली के माध्यम से बोल सकते हैं वो नाली होते हुए सीधे नदी में चली जाती है और नदी में चली जाती है और फिर वो समुद्र में, तो इस तरह से होती है। लेकिन अगर हम उसे क्या करें, पॉल्यूट हो जाती है रास्ते में, लेकिन हम चाहे तो इसे क्या कर सकते हैं, हम इसे बचा भी सकते हैं, हार्वेस्ट भी कर सकते हैं। कैसे? तो जैसे कि मान लीजिए कि अगर हम कोई पाइप लगा देते हैं, अगर अपने छतों पे कोई ऐसा पाइप लगाते हैं और उस पाइप को अंडरग्राउंड वाटर मतलब अंडरग्राउंड में जोड़ देते हैं, अंडरग्राउंड कर देते हैं, तो वो पानी क्या होगी, डायरेक्ट छत पे गिरेगी और उस पाइप के माध्यम से सीधे अंडरग्राउंड मतलब कि अर्थ के नीचे चले जाएगी। तो बोल सकते हैं वाटर को सेव कर दिए, अंडरग्राउंड वाटर के रूप में फर्दर यूज़ के लिए हम उसे कंजर्व कर लिए। तो ये रेन वाटर हार्वेस्टिंग हो गई। नेक्स्ट हमारा है कि proper linking of canal and minimise the use of water. तो हाँ, ऐसा देखिए होइएगा कि जैसे कि जहाँ पर खेती वगैरह होती है, खेती होती है जहाँ पर एग्रीकल्चर परफॉर्म होती है, तो वहाँ पर इरिगेशन होती है, सिंचाई होती है। गाँव वगैरह में आप देखे होइएगा कि बड़े-बड़े खेत में जब एग्रीकल्चर होती है तो सिंचाई की ज़रूरत पड़ती है, उसे इरिगेशन की ज़रूरत पड़ती है। और इरिगेशन भी अलग-अलग तरह से होती है, जैसे कोई प्राइवेट इरिगेशन होती है जिसके पास अपने ट्यूबवेल्स है, वो अपने मतलब कि पर्सनल बोल सकते हैं कि एक सिंचाई करते या इरिगेशन करते। लेकिन अधिकतर जगह पर बड़े-बड़े जैसे पंजाब हरियाणा वाले बेल्ट में वो गवर्नमेंट ने उसको कैनल्स प्रोवाइड की है, नहरें होती है, और वो नहरें होती है तो उसमें बहुत जगह लिंकिंग अच्छे से नहीं होती, अच्छे से देखभाल ना होने के कारण उसमें पानी बहुत ज़्यादा बर्बाद होती रहती है। तो बर्बाद होने से क्या हो सकती है कि वो उसे हम क्या कर सकते हैं, प्रॉपर जब लिंक करेंगे, अच्छे से हम उसको देखभाल करेंगे, या हो सकता है हम उसे अंडरग्राउंड मतलब कि उस कैनल्स को हम भूमि मतलब अंडरग्राउंड अर्थ के नीचे से अंडरग्राउंड करके निकालेंगे तो हो सकता है पानी बर्बाद ना हो, बर्बाद भी होगी तो अर्थ के नीचे अंडरग्राउंड ही रहेगी। तो इस तरह से हम कह सकते हैं प्रॉपर लिंकिंग करने से भी हम कैनल्स को मिनिमाइज़ कर सकते हैं, वाटर की जो यूज़ हो रही है, वाटर की जो बर्बादी हो सकती है उसे हम कम कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा है कि sprinklers and drip system should be use. Sprinklers क्या होता है, तो स्प्रिंकलर समझिएगा कि जैसे कि जैसे पानी आती है तो आप पाइप के माध्यम से देखिएगा तो पूरे के पूरे खेत में क्या होती है, एकदम से जाती है और हो सकती है वो बर्बाद हो जाए पानी। तो हम क्या कर सकते हैं, एक स्प्रिंकलर्स मतलब कि एक फुहारे के माध्यम से एक आर्टिफिशियल एक तरीका होता है जिससे क्या होता है वाटर को मतलब कि बारिश नहीं आई है लेकिन फिर भी उसे आर्टिफिशियल बारिश करवाना। तो इससे क्या होती है कि कम पानी में बहुत ज़्यादा खेतों में इसका यूज़ कर सकते हैं, मतलब कि एक फुहारे के माध्यम से हम खेत में अपनी सिंचाई कर सकते हैं, इरिगेशन कर सकते हैं। और फुहारे से ही ऐसे तो पानी ज़्यादा लगेगी अगर कैनल्स के माध्यम से हम यूज़ करते हैं या पाइप के माध्यम से ज़्यादा से ज़्यादा पानी लगेगी, और फुहारे के माध्यम से जब हम यूज़ करते हैं स्प्रिंकलर्स के माध्यम से, तो ये एक आर्टिफिशियल बारिश के माध्यम से पूरे खेत में जितनी पानी की ज़रूरत है उतना इसे यूज़ भी हो जाता है। और ड्रिप सिस्टम क्या होता है, ड्रिप सिस्टम वगैरह एक जैसे कि जो राजस्थान वाला एरिया हो गया तो राजस्थान में बूंद बूंद के माध्यम से इसका यूज किया जाता है, मतलब कि एक सिस्टम लगाई जाती है जिसमें बूंद से पानी गिरता रहता है उसके जड़ में, मतलब रूट्स में, और रूट्स में बहुत समय तक बूंद से पानी गिरते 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 उसमें जितनी उसकी नीड्स होती है पेड़ की वो फुलफिल हो जाता है। तो ये ड्रिप सिस्टम होता है, तो स्प्रिंकलर्स एंड ड्रिप सिस्टम। तो इस तरह से हम कुछ तरीका अपना सकते हैं जिससे हम अपने वाटर को कंजर्व कर सकते हैं। और भी आप लोगों के माइंड में बहुत सारा वाटर को लेकर कंजर्वेशन मेथड्स होगा जो आप यूटिलाइज कर सकते हो और अपने वाटर को हम क्या कर सकते हैं, कंजर्व कर सकते हैं। तो ये आप लोगों का टॉपिक था और इसी के साथ आप लोगों का ये चैप्टर ख़त्म हुआ। आई होप आप लोगों को अगर कोई डाउट्स हो, क्योंकि ऑनलाइन क्लासेज में मुझसे जितनी हो सके मैंने आपको बताया है, ठीक है। अगर आप लोगों को कोई स्पेसिफिक डाउट हो तो आप क्लियरली पूछें, ठीक है। आप क्लियरली एनी टाइम उसे मुझसे पूछ सकते हैं। Any doubts, if you have any doubts ask me frequently.